Hello guys, this is Akash और आप देख रहे हैं Heisenburger. आज हम लोग लेके आ गए हैं एक और नई unboxing. USB hub, tripod stand और पेनड्राइव की वीडियोस देखने के बाद you guys must be thinking कि ये भी कोई वैसी ही वीडियो होगी, बट इस बार ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि इस बार हम लोग लेके आए हैं आप लोगों के लिए the unboxing of Mi Band 5 और you can say MI Band 5। But here is a twist. ये MI Band5 यहाँ पर ब्रांड न्यू नहीं है, ये है एक refurbished MI Band5 जो कि हम लोगों ने ऑर्डर किया है Amazon dot in से। तो हम लोग पता लगाएंगे कि क्या यहाँ पर हम लोग को सेविंग्स करनी चाहिए और एक रिफर्बिश्ड या फिर renewed MI Band5 खरीदना चाहिए, या फिर सेविंग्स को साइड में करके हम लोग को, अ, ब्रांड न्यू प्रोडक्ट की तरफ ही जाना चाहिए।
Without any delay let's open the packaging.
तो guys as you can see here we have the box of Mi Smart Band 5। और अगर आपको मैं यहाँ पर बॉक्स की सील की तरफ दिखाऊँ तो आप ईजिली पता लगा सकते हैं कि यहाँ पर से इसको रीसील गया है, क्योंकि ऑब्वियसली ये एक ब्रांड न्यू, अ, बैंड नहीं बल्कि ये एक रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट है।
क्विकली देखेंगे इसके बॉक्स कंटेंट्स, बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी, ओवरव्यू और स्क्रीन के बारे में, और प्राइस के बारे में वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे और देखेंगे क्या, अ, रियली वर्थ है एक रिफर्बिश प्रोडक्ट की तरफ जाना या फिर हमें हमेशा एक ब्रांड न्यू प्रोडक्ट ही खरीदना चाहिए।
तो गाइस यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर तो और कुछ भी नहीं है। You can easily see कि ये पैकेजिंग भी यहाँ पर ओपन ही है क्योंकि ऑब्वियसली ये एक रिफर्बिश्ड प्रोडक्ट है। ये है हमारे पास यहाँ पर एक refurbished Mi Smart Band 5। और बात करें अगर किसी भी तरह की स्क्रैचेस की तो यहाँ पर, तो यहाँ पर स्क्रीन पे किसी भी तरह का कोई स्क्रैच नहीं है और जो इसका स्ट्रैप भी है वो भी एकदम ब्रांड न्यू कंडीशन में है। तो अगर फर्स्ट इंप्रेशंस की बात करें तो ये एकदम brand new Mi Smart Band 5 की तरह ही दिखता है। बात करें अगर बाकी बॉक्स कंटेंट्स के बारे में तो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है एक मैग्नेटिक चार्जर। और चार्जर की अच्छी बात यह है कि ये यहाँ पर एकदम सील्ड है और I think इसको चार्जर को यहाँ पर एक भी बार यूज़ नहीं किया गया है।
तो गाइस ये है यहाँ पर MI Band5 का मैग्नेटिक चार्जर। आप देख सकते हैं यहाँ पर mi की ब्रांडिंग है और ये कोई डुप्लीकेट प्रोडक्ट नहीं है, ये है एकदम brand new Mi Smart Band 5 का चार्जर। तो गाइज let me clear कि चाहे आप refurbished MI Band5 खरीदें या फिर एक ब्रांड न्यू, आपको बॉक्स में सिर्फ दो ही चीज़ें देखने को मिलेंगी। अ, एक तो ये, अ, fitnesstracker along with a strap and यहाँ पर एक मैग्नेटिक चार्जर। बात करें अगर फिजिकल ओवरव्यू और बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पर right from Mi Band Smart 2, 3 and 4 build quality काफ़ी डिसेंट रही है स्ट्रैप की। अ, और बात करें अगर फिजिकल ओवरव्यू की, तो यहाँ पर बैक साइड में आपको यहाँ पर हार्ट रेट सेंसर मिल जाता है और जो बहुत ही बड़ा अपग्रेड है, अ, with regard to Mi Smart Band 4, uh, charging के एस्पेक्ट में, वो है यहाँ पर मैग्नेटिक चार्जिंग को लेके। तो बार-बार आपको यहाँ पर अपना ये, अ, fitnesstracker या फिर फिटनेस कैप्सूल निकाल के चार्ज नहीं करना पड़ेगा, बस आपको यहाँ पर वो मैग्नेटिक चार्जर अटैच करना है and you are good to go. बात करें अगर स्क्रीन की, तो स्क्रीन जो है वो यहाँ पर काफ़ी ब्राइट है, सच में काफ़ी ब्राइट है। आउटडोर सिनेरियोज़ में यहाँ पर स्क्रीन में कुछ भी देखने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई, स्क्रीन काफ़ी ब्राइट एंड काफ़ी रिस्पॉन्सिव है। Mi Smart Band 5 में आपको 1.1 इंचेस की फुल एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसकी ब्राइटनेस है 450 निट्स। कुछ और स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पर इस बैंड के साथ आप, अ, 50 मीटर की डाइव लगा सकते हैं, या फिर आप कह लें कि 50 मीटर डेप्थ तक की इसमें वाटर रेजिस्टेंस मौजूद है। कनेक्टिविटी के मामले में यहाँ पर आपको मिलता है ब्लूटूथ 5.0, तो कनेक्टिविटी इश्यूज़, अ, तो ज़्यादा नहीं होंगे। एक और बहुत ही बड़ा रीज़न आता है सबके दिमाग में जब आप कोई fitnessband खरीदते हैं कि उसकी बैटरी कितने दिन चलेगी। तो कंपनी क्लेम करती है कि यहाँ पर इसकी battery, a, will last for up to 14 days. अ, बाकी उसको हम लोग एक्चुअल में टेस्ट करेंगे कि सारे फीचर्स ऑन करने के बाद एक्चुअली में ये कितने दिन तक चलती है और क्या ये एग्जैक्टली 14 डेज़ का बैकअप प्रोवाइड कर पाती है या फिर नहीं, क्योंकि यहाँ पर इसमें जो बैटरी है वो आपको मिल 125 एम ए एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। बात करें अगर इन हैंड फील की, तो यहाँ पर आपको कभी ऐसा नहीं लगेगा कि आपने अपनी रिस्ट पर कुछ एक्स्ट्रा पहन रखा है, क्योंकि इसका वेट यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 23 ग्राम्स है। काफ़ी लाइट वेट ये बैंड आपको लगेगा जब आप इसको हाथ में पहनेंगे। क्विकली let's see कि यहाँ पर इसके साथ में जो हमें चार्जर मिला है वो एक्चुअली में वर्क करता है या फिर नहीं। चार्जिंग के लिए आपको सिंपली यहाँ पर इस चार्जर में जो मैग्नेटिक पिंस दिख रही हैं उसको, अ, एकदम साथ में बिठाना है। यहाँ पर अपने, अ, ट्रैकर के पीछे जो पिंस दिख रही हैं कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर आपका बैंड चार्ज होने लग जाएगा। तो यहाँ पर सारी की सारी एसेसरीज़, अ, सही काम कर रही हैं। तो अभी तक के लिए तो, अ, refurbished MI Band5 looks good. कुछ भी यूसेज करने से पहले आपको सबसे पहले अपना fitnesstracker इस mifit ऐप के साथ सिंक करना पड़ेगा, तभी आप अपने बैंड को फुल्ली इंजॉय कर पाएंगे। तो let's quickly setup the band and see. Audio and video quality में यहाँ पर आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि एक्चुअली में मैं, अ, जो mifit ऐप है उसको अपने मेन फ़ोन में ही इंस्टॉल करने वाला हूँ, जो कि मैं हमेशा यूज़ करता हूँ। तो, अ, वीडियो क्वालिटी के लिए I am really very sorry. तो let's quickly open the mifit app.
यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना अकाउंट बना लेना है simply by entering your email address और पासवर्ड आपकी पसंद का, या फिर अगर आपको अकाउंट नहीं बनाना है तो आप इजीली अपने फेसबुक या फिर गूगल अकाउंट से भी लॉगिन कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर ऐप का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है no pair devices, tap to pair. And यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाते हैं कि आपको कौन सा Device एक्चुअल में पेयर करना है, क्या वो एक बैंड है, watch है, स्केल है या फिर स्मार्ट शूज़ है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि mi इन सब चीज़ों में भी डील करता है। तो वी हैव अ बैंड। तो यहाँ पर जो mifit ऐप है उसने हमारे स्मार्ट बैंड 5 को डिटेक्ट कर लिया है। यहाँ पर हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे पेयर विथ फ़ोन, और यहाँ पर हमारा जो fitnesstracker है वो ईजिली सिंक हो चुका है यहाँ पर mifit ऐप के साथ में। After you move inside the app कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर ऐप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऑन the top आपको यहाँ पर आपके बैंड की बैटरी परसेंटेज देखने को मिलेगी और काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पर। अनलॉक स्क्रीन, जिससे कि आप बैंड की मदद से अपना फ़ोन अनलॉक कर सकते हैं, और काफ़ी सारे ऑप्शन जिसको आप इनेबल कर सकते हैं एज़ पर योर चॉइस कि आपको अलर्ट्स चाहिए for incoming calls and for various notifications. पूरा डिटेल्ड रिव्यू जो है इसके सारे ही स्पेसिफिकेशंस का that I will cover in the next video. और अब हम बात करेंगे इसकी प्राइसिंग को लेके। एट फर्स्ट कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको watch का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि status, personal activity intelligence, heart rate sensing, notifications, stress level, breathing, जो भी इवेंट्स आपने सेलेक्ट किए होंगे, वेदर रिपोर्ट, काफ़ी सारे वर्कआउट मोड्स भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। For example outdoor running, treadmill, cycling और भी बहुत सारे स्पोर्ट मोड्स। बात करें अगर प्राइसिंग को लेकर तो यहाँ पर बॉक्स पे जो प्राइस मेंशनड है वो है two triple nine, but actually में Amazon पर आपको ये मिल जाएगा टू फोर डबल नाइन का। और जिस प्राइसिंग पे ये मुझे मिला वो बहुत ही एग्रेसिव है। और मैं आपको बताऊंगा अपना फाइनल कंक्लूजन कि क्या आपको एक्चुअली में रिफर्बिश्ड या फिर renewed MI Band5 की तरफ जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए। तो guys absolutely yes, according to first impressions and the overall experience I would suggest कि हाँ, आपको renewed MI Band5 की तरफ जाना चाहिए, uh, क्योंकि uh, जिस प्राइसिंग पे ये मुझे मिला वो है एक्चुअली 1874, और बैंड की conditions and everything was like brand new. तो यहाँ पर सात सौ रुपये बचाने में कोई भी I guess issue नहीं होना चाहिए, और सात सौ रुपये इज़ अ बिग अमाउंट। तो I would say कि if you are getting this offer you would really go for a refurbished MI Band5.
इसके यूज़र मैनुअल में क्लियरली मेंशन है कि यहाँ पर इनपुट वोल्टेज जो होना चाहिए किसी भी चार्जर या फिर पावर बैंक आप जो भी यूज़ करेंगे वाइल चार्जिंग, उसका इनपुट वोल्टेज होना चाहिए सिर्फ और सिर्फ पाँच वोल्ट्स का। तो I would suggest कि आप इस बैंड को किसी भी फास्ट चार्जर से चार्ज ना करें because that may cause little problem. आप इसको नॉर्मल किसी भी ट्रैवल अडेप्टर या फिर पावर बैंक से चार्ज करें जिसका इनपुट वोल्टेज हो five volts one ampere something like.
So this was it for the video. I hope you all like the video. अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो please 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 share among your friends who are planning to buy uh, MI Band5, especially who want to save money and want to buy a MI Band 5. Uh, hit like, hit that like button if you want. If you enjoyed the video, hit that like button and uh, subscribe button. We'll meet you all in the next video. Till then, stay safe and take care.